हेलो दोस्तों, मेरा नाम सीवा मैं और मैं देव कोचिंग का स्टुडेंट हूँ और मैं आपको आज एक, मैं और आपको आज एक कोशन बताता हूँ इस शेप ओफ दी टोप सर्फेस ओफ आ टेबल इस ट्रैपीजियम find its area of its parallel side are 1 meter, 1.2 meter and perpendicular distance between them is 0.1, 0.8 meter इस कोशन को समझे, जो इसकी शेप दे रखे, इस टेबल की जो शेप दे रखे, वो ट्रैपीजियम दे रखे और इसमें find पता लगाना है कि area, area इसका पूरिया का area निकालना है इस figure का है तो इन्टू हाइट यह ट्रैपीजियम का area के formula होता है हम सब को पहले सी पता है कि यह formula होता है area of trapezium का area अजिस को मीड्या इप रखे, इस अजी को में रखे, रहे हो! यह हमारा एरिया फाइंड हो गया है अगर यह आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के ग्रूप पर जैसा आपकी आपने दीखा कि यह वीडियो जो मेरा स्ट्रेटेंट एक सिवम है इसके दोरा बनाया गया है आपको कुछ लग रहा होगा कुछ टोटी होई यह लेकिन ऐसा कुछ टोटी नहीं हुआ है ? आप कोई भी अगर कोई दिक्कत है अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं दुवारा इस को समझाऊंगा एकस्क्राइं करूंगा लेकिन इस बच्चे को सपोर्ट करिए लाइक करिए और शेयर करिए और कोई भी अगर पॉइंट अगर आपको नहीं समझ वे आता है जैसा कि आप देख देखेंगे इसका जो समा पहले साइट मतलब एक साइट वन मेटर दिया है और दूसरा साइट वन पॉइंट वन पॉइंट वन होगा तो हमारे पास जो रिमेनिंग बचा हुआ है और दोनों को मल्टिप्लाइग करेंगे तो इलेवन एट जज़ होता है एटी एट होता है एक दो पॉइंट है पॉइंट पे है और उटो आद देख सकते हैं कि एलेवन एट ज़ा फहता है तो दो पॉइंट लगाeilãy तो आपने पॉइंटलम आपने देखा थे पूरा अच्छी तरह आखर करो समझभाला तो नूद्रमesta करें के अनुद्रफिश्ञ्छ नहीं है जि